Hello friends, circle of education welcomes you. अपने रोमांटिक राइटर की सीरीज़ में हम वर्ड्सवर्थ कवर कर चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम PB शैली कवर करने वाले हैं। फ्रेंड्स, कुछ पर्सनल रीजंस की वजह से वीडियोस जो हैं वो रेगुलर बेसिस पे अपलोड नहीं हो पाई, लेकिन अब जो है वो लेक्चर्स डेली बेसिस पे अपलोड होंगे, तो चैनल के साथ बने रहिएगा। और अगर आपको वीडियो समझ आ रही हैं, नोट्स समझ आ रहे हैं, लेक्चर अच्छे लग रहे हैं, तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक करें, अपने कमेंट्स जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखें, अपने व्यूज़ ज़रूर रखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम PB शैली जो है ना, इनकी बायोग्राफी बहुत ही अच्छे से डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो PB शैली, इनका पूरा नाम पर्सी बाइशी शैली है, कई बार एग्जाम में आ जाता है, आपको फुल नेम याद रखना है। इनके बर्थ की बात करें अगर तो फोर अगस्त, चार अगस्त सत्रह सौ बानवे यानी सेवनटीन नाइन्टी टू में इनका बर्थ हुआ था। जगह की बात करें तो वो था Field Palace near Heysham West Sussex England में। डेथ की बात करें अगर तो वो आठ जुलाई 1822 में गल्फ ऑफ स्पेजिया में हुई थी। फ्रेंड्स, इनकी कार, इनकी जो डेथ हुई थी वो डूबने के कारण हुई थी, ये हमको याद रखना है। चलिए पेरेंट्स का जिक्र कर लेते हैं। तो जो इनके फादर थे उनका नाम था सर टिमोथी शैली, जो कि विग मेंबर थे पार्लियामेंट के। और इनकी जो मदर थी उनका नाम था एलिजाबेथ पिलफोर्ड, जो कि एक ससेक्स में लैंड ऑनर थी। और जो शैली होते हैं ये एल्डेस्ट सन होते हैं। चलिए अब ना एजुकेशन की बात कर लेते हैं। तो 1802 में ये एंटर करते हैं Sign House Academy of Brentford Middle Sussex में। 1804 में शैली जो है एंटर करते हैं एटन कॉलेज में, जहाँ पे उनको एक निकनेम दिया जाता है मैड शैली। देखो मैड शैली इनको निकनेम यहाँ पे इसलिए दिया गया है ना क्योंकि जो शैली का नेचर होता है वो बहुत ज़्यादा वायलेंट होता है, बहुत जल्दी इनको गुस्सा आ जाता है, ये शॉर्ट टेम्पर्ड नेचर के होते हैं, तो इसलिए इनको जो है ना वहाँ के स्टूडेंट बहुत ज़्यादा बुले करते हैं, तो इसलिए इनका नाम भी जो है वो मैड शैली वहाँ पे रखा जाता है। और eighteen zero, sorry, it's eighteen ten में ही matriculated at University College Oxford. Spouse की यानी कि पार्टनर की अगर बात करें तो इनकी दो शादियाँ होती हैं। पहली जो होती है वो होती है हैरियट वेस्टब्रुक से, और बाद में जो है इनकी शादी होती है मैरी गॉडविन से। अब इन्हीं सारे फैक्ट्स को ना हम डिटेल में अब डिस्कस करने वाले हैं। फ्रेंड्स, बायोग्राफी से एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन जरूर ही बनते हैं एग्जाम में, तो आपको बहुत ही ध्यान से सुनना है और अपने नोट्स बनाने हैं। तो सबसे पहले इंट्रो ही देख लेते हैं। तो जो PB शैली हैं हमारे, ये रोमांटिक पोएट हैं, यंग जनरेशन से बिलोंग करते हैं। ये यंग जनरेशन या सेकंड जनरेशन भी बोल सकते हैं हम। और ये जो है जाने जाते हैं अपने लिरिक्स के लिए, ठीक है। और इनको रिवॉल्यूशनरी स्पिरिट का पोएट भी बोला जाता है। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया गया है कि रिवॉल्यूशनरी स्पिरिट का पोएट कौन है, तो वह हमारा PB शैली, हम आंसर टिक करेंगे। 1804 में ये अपनी स्टडीज़ जो है वो स्टार्ट करते हैं ईटन कॉलेज में, जो कि एक बॉयज़ बोर्डिंग स्कूल होता है। और यहाँ पे इनके जो क्लासमेट्स होते हैं इनको बुली करते हैं और नाम पड़ता है ग्रुप का शैली बेट्स।
ऐसा बोला जाता है कि जो शैली है ना, उनका जो नेचर था, उनके जो थॉट्स थे, उनकी जो राइटिंग्स थी, उसमें जो है ग्रीक माइथोलॉजी का बहुत ज़्यादा असर देखने को मिलता है। तो बोला जाता है by thought he was a Greek. 1810 में ये एनरोल हो जाते हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में। लेकिन ये जो होता है इनका नेचर वो इंडिफरेंट होता है स्टडीज़ के प्रति, इनका बहुत ज़्यादा मन नहीं लगता है पढ़ाई में। और ये वहीं इसी कॉलेज में ही जो है ये नॉवल लिखते हैं अपनी पहली नॉवल कौन सी है इनकी, जेस्ट्रोजी, और बुक लिखते हैं सजेस्टिव पोएट्री पे। और 1811 में ये अपनी पब्लिश करते हैं सेकंड गोथिक नॉवल। फ्रेंड जो जेस्ट्रोजी थी ना, पहली इनकी नॉवल है वो, और पहली ही गॉथिक नॉवल भी जो है वो शैली की है। तो 1811 में ये अपनी दूसरी नॉवल लिखते हैं जो कि वो भी गॉथिक ही होती है, और उसका टाइटल होता है सेंट इरवाइन और द रोसी क्रूशियन। और साथ ही साथ एक पैम्फलेट भी लिखते हैं जिसका नाम होता है नेसेसिटी ऑफ एथिसिज्म। फ्रेंड्स ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। ये इंपॉर्टेंट क्यों है ये भी बताऊंगी मैं आपको। तो ये जो इनके वर्क्स पब्लिश हो रहे थे ना, ये अनोनिमसली पब्लिश हो रहे थे, मतलब ये अपने नाम से पब्लिश नहीं करवा रहे थे इन वर्क्स को, ठीक है। ये अभी हम जब इन इनके वर्क्स को करेंगे ना डिटेल में, तब देखेंगे कि कौन सा वर्क किस नाम से कैसे पब्लिश हुआ था। तो ये अनोनिमसली पब्लिश करवाते थे। और जो इनका ये वर्क होता है ना नेसेसिटी ऑफ एथिसिज्म, इसके लिए इनको कॉलेज से निकाल दिया जाता है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बना है कि किस वर्क की वजह से इनको कॉलेज से एक्सपेल किया जाता है, तो वह है नेसेसिटी ऑफ एथिसिज्म। और इनको खाली अकेले नहीं निकाला जाता है, इनके एक फ्रेंड होते हैं थॉमस जेफरन हॉक करके। कई बार इनके इस फ्रेंड पे क्वेश्चन बना है, इसलिए इसको हाईलाइट करके लिखा है, आप लोग प्लीज़ ये याद रखना कि जो इनका फ्रेंड होता है कॉलेज में थॉमस जेफरन हॉग, ये इनका एक लाइफ लॉन्ग फ्रेंड होता है, बहुत ही बेस्ट फ्रेंड होता है। तो साथ ही साथ इनको भी जो है कॉलेज से निकाला जाता है। नेसेसिटी ऑफ एथिसिज्म में क्या होता है, ये क्वेश्चन कर देते हैं रिलीजन के ऊपर ही, जो कि उस वक्त के लोग जो होते हैं, अथॉरिटीज़ जो होते हैं, वो उसको बहुत सीरियस लेते हैं और उनको कॉलेज से निकाल देते हैं। तो फ्रेंड्स अभी तक आपको इनका नेचर समझ आ रहा होगा कि ये शॉर्ट टेम्पर्ड थे, पढ़ाई में इनका मन नहीं लगता था, इनके क्लासमेट्स इनको बुली करते थे, रिवोल्यूशनरी स्पिरिट होती थी इनकी, अगेंस्ट में इन्होंने रिलीजन की ही चीज़ों को लिख दी है। अब सेम ईयर में ही यानी 1811 में ही, मतलब जब ये कॉलेज से निकाल दिए जाते हैं तो उसके चार महीने के बाद ही ये क्या करते हैं, उस वक्त इनकी एज होती है 19 साल, 19 ईयर्स ओल्ड होते हैं शैली, और ये भाग जाते हैं एक लड़की के साथ जो 16 साल की होती हैं। ये स्कॉटलैंड भाग जाते हैं और लड़की का नाम होता है हैरियट वेस्टब्रुक। फ्रेंड्स अगर आपको राइटिंग समझ नहीं आ रही है तो इसको मैं और क्लियर करने की कोशिश करूँगी, लेकिन साथ ही साथ मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ, तो I hope आपको समझने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होती होगी।
तो ये हैरियट वेस्टब्रुक के साथ भाग जाते हैं, शादी कर लेते हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद जो है शैली इंटरेस्टेड हो जाते हैं, इंटरेस्ट दिखाने लग जाते हैं एलिजाबेथ हिचर में, जो कि एक 28 ईयर ओल्ड स्कूल टीचर होती हैं। तो इनके साथ जो है इनका कोई रिलेशनशिप नहीं होता है, बस ये इनके थॉट में ही होता है, प्लेटोनिक रिलेशनशिप हम इसे बोल सकते हैं। और ऐसा माना जाता है कि वो इंस्पायर करती हैं, इनका जो पोएम है शैली की बहुत मेजर पोएम मानी जाती है क्वीन मैब, पहली मेजर पोएम शैली की क्वीन मैब मानी जाती है, जो कि 1813 में आई थी। तो ऐसा माना जाता है कि जो टीचर थी, स्कूल टीचर थी, ये इंस्पायर करती हैं शैली को ये पोएम लिखने के लिए। और 1830 में शैली जो है वो खुद ही पब्लिश करते हैं अपनी life long poem Queen Mab, जो कि एक पोएम है, एलिगरी है पॉलिटिकल आइडियल्स के ऊपर। फ्रेंड्स, आपको ईजिली समझ आ जाएं चीज़ें और आप कनेक्ट कर पाएँ, इसीलिए मैंने ईयर वाइज चीज़ें लिखी हैं ताकि आपके लिए ईजी हो जाए। तो 1830 में ये अपनी पोएम पब्लिश करते हैं और 1840 में ये विजिट करते हैं विलियम गॉडविन के घर जाते हैं ये, ठीक है। विलियम गॉडविन बहुत बड़ा नाम है, ठीक है, अपने पॉलिटिकल जस्टिस के लिए बहुत ज़्यादा फेमस थे। तो 1840 में शैली जो है वो विलियम गॉडविन के घर जाते हैं। शैली समझ लो एक तरीके से अपना गुरु मानते हैं विलियम गॉडविन को, बहुत जो है एडमायर करते हैं इनकी आइडियाज़ को। तो जब ये इनके घर जाते हैं तो ये विलियम गॉडविन की डॉटर होती है एक 16 साल की, मैरी नाम होता है उसका। तो ये मैरी को देखते हैं और मैरी और शैली को जो है वो प्यार हो जाता है। उस वक्त जो है शैली की जो फर्स्ट वाइफ होती है हैरियट वेस्टब्रुक, वो एक्सपेक्ट कर रही होती है, मतलब वो प्रेग्नेंट होती है, और यहाँ शैली जो है वो प्यार में पड़ जाते हैं मैरी के। 1814 में ही शैली और मैरी जो हैं वो भाग जाते हैं यूरोप में, और 1816 में जो इनकी फर्स्ट वाइफ होती हैं शैली की हैरियट, वो सुसाइड कमिट कर लेती हैं। और वो कैसे सुसाइड अटेम्प्ट करती हैं, वो एक रिवर होता है, उस रिवर में कूद करके अपनी जान दे देती हैं। और सेम ईयर में यानी 1860 में ही शैली जो है वो दूसरी शादी कर लेते हैं मैरी से। फिर 1818 में शैली मूव करते हैं नेपल्स में, और जहाँ पे वो पोएम लिखते हैं stanzas written in dejection near Naples. Shelley फिर रोम जाते हैं और रोम में इनकी जो हेल्थ कंडीशन होती है वो बहुत बेकार हो जाती है। ये तरह तरह की डिसीज़ जो है उससे सफ़र करने लग जाते हैं, जिसमें से ट्यूबरक्लोसिस भी एक होता है। तो शैली जो है वो इनवाइट करते हैं जॉन कीट्स को कि आओ मेरे साथ रहो पीसा में, लेकिन कीट्स जो है होते हैं ना, इनका ही जो इनविटेशन है उसको रिजेक्ट कर देते हैं। पीसा फ्रेंड्स, इस पे क्वेश्चन कई बार आया हुआ है। पीसा एक ऐसी जगह है जहाँ पे शैली रहते हैं और जो उनकी बेस्ट पोइट्रीज़ है ना, जो उन्होंने लिखी हैं, माना जाता है कि वो सब पीसा में ही लिखी हुई हैं। तो कुछ टाइम बाद शैली और एडवर्ड विलियम होते हैं, ये एक नई बोट में जा रहे होते हैं। उस बोट का नाम होता है डोनजुआन, ठीक है। तो ये नई बोट में सफ़र कर रहे होते हैं, जा रहे होते हैं कहाँ से, लिवोर्नो से लेरिसी। लेकिन क्या होता है कि एक तूफ़ान आ जाता है, समुद्री तूफ़ान गल्फ ऑफ स्पेजिया में।
जिसमें इनकी डेथ हो जाती है। तो इनकी जो बॉडी होती है वो दस दिन बाद जो है वो रिकवर करी जाती है। तो ये जो स्टार मार्क करके लिखा है ना मैंने, इस पर कई बार क्वेश्चन आया हुआ है, आप लोग प्लीज़ ध्यान से सुनना। तो जब शैली की डेथ होती है और जब इनकी बॉडी जो है वो रिकवर होती है ना, तो इनकी पॉकेट से ना एक वर्क निकलता है। वर्क का नाम क्या होता है? लामिया। लामिया कौन सी पोएट्री थी? जॉन कीट्स की थी। तो जॉन कीट्स की जो पोएट्री होती है लामिया, वो हमें शैली की पॉकेट से देखने को मिलती है। शैली के एपिटाफ की बात करें तो वो टेम्पेस्ट से लिया गया है। द टेम्पेस्ट जो कि विलियम शेक्सपियर का वर्क है, इसमें एरियल का एक सॉन्ग होता है। उस सॉन्ग से जो है, तो जो विलियम शेक्सपियर का वर्क है ना द टेम्पेस्ट, उसमें एक करेक्टर होता है एरियल। एरियल का जो सॉन्ग है वहीं से शैली का एपिटाफ लिया गया है। वो क्या है हम देख लेते हैं। Nothing of him that doth fade but doth suffer a sea change into something rich and strange. Shelley का कज़न होता है थॉमस मेडविन, जो कि बायोग्राफी लिखता है PB Shelly की, जिसका नाम वो टाइटल देते हैं the life of Percy Bysshe Shelley. Byron ने कमेंट किया था शैली पे, the most gentle, the most amiable, the least worldly minded people I have ever met. कब मिले थे वो? They met 1816, spend time in Lake Geneva, boating tour में रहे थे, इन्फ्लुएंस किया था। इस ये जो इनकी मीटिंग थी ना, ये इन्फ्लुएंस करती है शैली को लिखने के लिए हिम टू इंटेलेक्चुअल ब्यूटी। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हमने इनकी बायोग्राफी बहुत ही अच्छे से डिटेल में डिस्कस कर ली है। नेक्स्ट वीडियो में इनके जो भी वर्क हैं, जितने भी वर्क हैं, वो सारे जो हैं हम डिस्कस करेंगे। तो चैनल के साथ बने रहिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और आपके जो भी ओपिनियंस है कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखें। Thanks for watching.